हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel travel by Prabhash पर। दोस्तों, यदि हम Darbhanga Airport पर यात्रियों की संख्या और यात्रियों की सुविधा को तुलना करें तो यहाँ पे यह तुलना नहीं हो पाएगा, क्योंकि यहाँ पे यात्रियों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है और जो सुविधाएं हैं वो नाम मात्र है, यानी कि नहीं के बराबर है। यहाँ तक कि यात्रियों के बैठने तक के लिए जगह नहीं है और जो यात्रियों के परिजन रहते हैं जो कि उन्हें एयरपोर्ट तक छोड़ने आते हैं या फिर उन्हें लेने आते हैं, उन्हें घंटों धूप में खड़ा रहना पड़ता है Darbhanga Airport के बाहर। अब दोस्तों, इन्हीं सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए Darbhanga का एयरपोर्ट प्रशासन जागा है और दोस्तों यहाँ पे Darbhanga Airport के डायरेक्टर विलपन मंडल ने एक पत्र लिखा है Darbhanga के डीएम को। दोस्तों, इस पत्र के माध्यम से कई सारी मांगे की गई है। सबसे बड़ी मांग तो ये की गई है कि Darbhanga Airport के गेट नंबर 2 के पास जो सड़क है, यानी कि NH, जो कि Darbhanga को मधुबनी से जोड़ती है, उसे चौड़ा किया जाए, जिससे यहाँ पे जो जाम की समस्या होती है वह खत्म हो सके। और दोस्तों, इसी के साथ साथ इस क्षेत्र को नो हॉर्न जोन बनाने की डिमांड की गई है, यानी कि यदि यहाँ पे कोई भी गाड़ी आती है तो उसे हॉर्न बजाने की अनुमति नहीं दी जाएगी, जिस कारण से जो भी यात्री यहाँ पे आते हैं उनको परेशानी ना हो। और साथ ही साथ यहाँ पे एक और डिमांड की गई है कि Darbhanga Airport के गेट नंबर 2 के बाहर जो यात्रियों के परिजन होते हैं उनके बैठने के लिए व्यवस्था की जाए, जिसके माध्यम से उन्हें कोई भी परेशानी ना हो। और साथ ही साथ यहाँ पे Darbhanga Airport पर आने वाली गाड़ियों के पार्किंग की व्यवस्था करने के लिए भी बात की गई है। दोस्तों, इस बारे में आपकी क्या राय है, आप क्या सोचते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।